चेंसो मैन एनिमे ने क्रंच रोल का सरवर तोड़ दिया अभी तक चेंसो मैन का सिर्फ तीन ही एपिसोड रिलिज्व हैं और ये मानना पड़िगा कि मापपा स्टूडियो ने बहुत ही बढ़िया काम किया है उन लोगों ने पहले एपिसोड में हमें देंजी और पोजिटा के बारे में दिखाए और देंजी का इसे चेंसो मैन बना और दूसरे एपिसोड में उन लोगों ने तीन मेजर करेक्टर को इंटर्डीस किया आप माकीमा, आकी एंड पावर दूसरे एपिसोड में हमें ये पता लगता है कि devil hunter government के साथ काम करता है हमें fan के बारे में बताएगा जो कि इंसानी होते हैं लेकिन जिन पे devil हभी हो जाता है हमें characters के बारे में थोड़ा और जाने को मिलता है जैसे आकी का एक sad backstory रह चुका है देंजी के नेग गोल के बारे में पता चलता है जो काफी interesting है और मुझे सूतरो के हिसाब से ये भी पता चला कि Gus भी चैंसर मैं के बहुत बड़े fan है like literally